हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है कि आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे और ज़बरदस्त होंगे। चलिए फिर हम आज शुरू करेंगे अपने आज के सेशन को। जैसे कि आप सभी को पता है, अब हमारी जो सीरीज चल रही है उसके अंदर हम हिंदी साहित्य इतिहास के जो महत्वपूर्ण से महत्वपूर्ण प्रश्न हैं हम उनको कर रहे हैं। अभी हमारा जो टारगेट है वो है ज़्यादा से ज़्यादा रचनाओं को इकट्ठा कर देना एक जगह पर क्लासेस के माध्यम से। हमें अलग-अलग तरीके के प्रश्नों को टारगेट करके चलना है। अलग-अलग तरह के प्रश्न मतलब कैसे होंगे भाई, ये वाली भी बात भी होनी चाहिए कि वो किस तरह के प्रश्न रहने वाले हैं। तो पहली अगर हम बात कर लेते हैं यहाँ पर, देखो जैसे मान लो कैसे कैसे क्वेश्चंस आते हैं, जैसे कुछ आएंगे रचनाओं से, जैसे रचनाओं से प्रश्न आया तो भाई रचनाओं को तो हमें याद करना पड़ता है, और सबसे बड़ी समस्या यही है कि हम याद ही नहीं कर पाते, क्योंकि याद करना इतना मुश्किल काम होता है, चीज़ों को रटना बहुत मुश्किल काम होता है और समझना आसान होता है। हम क्या करते हैं, समझने पर कम ध्यान लगाते हैं, रटने पर ज़्यादा लगाते हैं। जो मुश्किल काम है उस पर ज़बरदस्ती करने की कोशिश करते हैं, जो आसान है उससे हम भागने की कोशिश करते हैं। तो अभी हमारा जो मेरा अभी उद्देश्य है <coughs> और ये कार्य हम करेंगे कब तक, लगभग <coughs> पंद्रह नवंबर तक, पंद्रह नवंबर या बीस नवंबर तक का जो हमारा काम होगा वो हमारा ये रहेगा कि भाई आ, हम यहाँ पर रचनाओं को लेंगे, जितनी भी हमारी ऐसी रचना है जो महत्वपूर्ण है हम उन रचनाओं को लेंगे। उसके अंदर हमारा जो जो हमारे निबंध है वो भी हम रखेंगे, हमारे जो कहानियां हैं हम उनको रखेंगे, हमारे जो उपन्यास है हम उनको रखेंगे, आपका जो काव्य है उसको रखेंगे, काव्य यानी कि कविताएं जो रहेंगे हम उसको रखेंगे। हमारा जो जब हम बात करते हैं भारतीय काव्य शास्त्र, तो हम काव्य शास्त्र में भारतीय हो या पाश्चात्य हम इनको रखेंगे। <clears throat> तो इन रचनाओं के अंदर जितनी भी हमारी रचना होती है हम इसको लेकर चलेंगे। ये फर्स्ट पार्ट रखेंगे हम जो हम अभी कर रहे हैं। इसके बाद हमें क्या करना है, हम इसको दो तीन अलग अलग पार्ट में डिवाइड करके चलें, क्योंकि हर तरह का प्रश्न आता है। एक तरह के प्रश्न कौन से हैं, जहां पर पुस्तक के अंदर से प्रश्न आएंगे, पुस्तक के अंदर से प्रश्न आएंगे। एक हमें इसको रखना है, इस वाली चीज को हम लेकर चलेंगे पंद्रह नवंबर से हम लेकर चलेंगे यहाँ पर कम से कम पच्चीस नवंबर के आसपास तक। इतने दिन में हम इसको आराम से कवर कर जाएंगे, क्योंकि पुस्तकें इतनी नहीं है, उनमें से जो उनका क्रम है उसके जो आ, क्या बोलते हैं, जैसे एक रचना है, मतलब एक एक हमारी रचना है, एक रचना या दो तीन रचनाएं ले लेंगे, उनके पात्र हो गए, सभी रचनाओं के एक जगह से पात्र ले लिए, उनका क्रम ले लिया, उनके कथनों का क्रम ले लिया, सर्गों का क्रम ले लिया, इसको लेकर चलेंगे। तो ये हमारा टारगेट रहेगा ये। फिर हम 25 तारीख से और 5 दिसंबर तक का जो हम अपना टारगेट रखेंगे वो हम रखेंगे जो हमारे कथन से स्थापना और तर्क वाले हैं, हम उनको लेकर चलेंगे और फिर इनको सबको एक जगह कंबाइन करके हम चीज़ों को लेंगे। और कुछ जो प्रीवियस ईयर है, बीच बीच में हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन उठाते रहेंगे, जहाँ से हम ये देखते रहें कि हम एक सही दिशा में आगे और सही तरीके से बढ़ रहे हैं। तो इन पॉइंट्स पर हमें अपना ध्यान रखना है। ओके, चले तो फिर हम एक एक करके यहाँ पर चलते हैं और चलते हैं सबसे पहले अपने पहले वाले प्रश्न की ओर। क्वेश्चन नंबर एक है, जिंदगी और जोक कहानी के लेखक कौन है? मैथिली शरण गुप्त, अमरकांत, कमलेश्वर या फिर निराला। पहला प्रश्न आंसर करिएगा, जल्दी से पढ़िए <coughs> अपना क्वेश्चन यहाँ पर आंसर दीजिएगा। जिंदगी और जोक कहानी के लेखक कौन है? गुड, आंसर क्या होगा भैया आपका यहाँ पर? वेरी गुड, और सही आंसर है हमारा अमरकांत। और प्रसिद्ध कहानियों में से आती है और हमारे पास में काफी बार ये कहानी पूछी भी जा चुकी है। आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न पर, प्रश्न नंबर दो, लाल पसीना उपन्यास किसका है? ये भी UGC NET में काफी बार आपका क्वेश्चन आ चुका है। महीप सिंह, दूधनाथ, अभिमन्यु अनंत या फिर रविंद्र कालिया। आंसर क्या होगा भाई? <coughs> महीप सिंह है, दूधनाथ सिंह है, अभिमन्यु अनंत है या फिर रविंद्र कालिया है। क्वेश्चन नंबर दो, लाल पसीना किसका उपन्यास है? किसका उपन्यास है? वेरी गुड, करेक्ट आंसर क्या होगा भाई हमारा? सही उत्तर है अभिमन्यु अनंत। हमारा इसका लाल पसीना उपन्यास है इनका अभिमन्यु अनंत। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर तीन, आखिरी कलाम उपन्यास किसका है? भीमसेन त्यागी, दूधनाथ सिंह, अभिमन्यु अनंत या फिर गिरिराज किशोर। और जो राइटर्स मैंने यहाँ पर ऑप्शंस में लिए हैं आपको उनका भी ध्यान रखना होगा, क्योंकि जरूरी नहीं है जिस जो क्वेश्चन मैंने उठाया है वही क्वेश्चन आएगा या उसी राइटर का आएगा। जो बाकी राइटर्स यहाँ पर हैं वो भी हमारे सब महत्वपूर्ण है, कोई ऐसा नहीं है जो इनमें से महत्वपूर्ण नहीं हो। हमें जब हम नेट का जो प्रीवियस ईयर करते हैं उसमें भी हमें यही ध्यान रखना होता है किन किन ऐसे कौन कौन से हमारे ऐसे लेखक हैं जिनको बार बार रिपीट किया जा रहा है, ऑप्शंस में रिपीट किया जा रहा है, वहां से प्रश्न पूछने की या आने की संभावनाएं ज्यादा होती हैं। तो आखिरी कलाम उपन्यास हमारा किसका है? दूधनाथ सिंह का। आंसर होगा बी, बी ऑप्शन आपका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चार, असाध्य वीणा किसकी रचना है? ये उपन्यास नहीं है बेटा, हम सिर्फ इसको रचना लिखेंगे क्योंकि आपका काव्य में जाएगा। असाध्य वीणा किसकी रचना है? गोविंद मिश्र, विपिन कुमार, अभिमन्यु अनंत या फिर अज्ञेय। अगला प्रश्न, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चार, असाध्य वीणा। जो असाध्य वीणा है ये कैसी कविता है? <coughs> ये एक लंबी कविता है, बहुत अच्छी है, आपके सिलेबस के अंदर लगी हुई है। इससे आपका डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा। असाध्य वीणा किसकी है ऐसे भी आ सकता है, किस थीम पर लिखी गई है ऐसा भी आ सकता है, किस प्रकार की है, जैसे लंबी कविता है तो ऐसे भी आ सकता है, इसके अंदर क्या चीज दी हुई है, किसके बारे में बात की गई है, इससे रिलेटेड भी आपसे प्रश्न आ सकता है। ईयर से भी प्रश्न आ सकता है। है किसकी है? आपकी अज्ञेय जी की है। डी ऑप्शन आपका सही होगा। आगे बढ़ते हैं अगला प्रश्न, और ये वैसे भी दी हुई है ना, आपको पढ़नी भी है, इसकी पंक्तियां वंक्तियां भी आ सकती हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर पांच, निम्न में से निराला जी की रचना कौन सी है? लोग, चिड़ियाघर, उड़ने के पेस्तर या फिर Apsara. Next question, question number पांच। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर पांच का सही आंसर क्या होगा? आंसर करते रहिए। वेरी गुड बच्चों, वेल डन, बहुत बढ़िया। और सही आंसर हमारा क्या होना चाहिए? <coughs> गुड, एकदम से आंसर करते रहो। Good good very good. Answer क्या है भाई हमारा? अप्सरा। किसका है, कौन सा है भाई? अप्सरा। इनके ऐसे कौन कौन से, अगर हम रचना की बात करें, अप्सरा है, ठीक है, अलका है, अनामिका है, ये सभी इन्हीं के ही हैं, ठीक है। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर छः, दीवार में एक खिड़की रहती थी किसका उपन्यास है? रमेश चंद्र शाह, विनोद कुमार शुक्ल, कामतानाथ या फिर रविंद्र वर्मा। अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर छह है, दीवार में एक खिड़की रहती थी किसका उपन्यास है? रविंद्र शाह का है, विनोद कुमार शुक्ल का है, कामतानाथ का है या फिर रविंद्र वर्मा का है? आंसर करते रहे। वेल डन बच्चों, बहुत बढ़िया। क्वेश्चन नंबर छह का सही उत्तर क्या होगा? दीवार में एक खिड़की रहती थी किसका है? विनोद कुमार शुक्ल का। आंसर क्या होगा आपका? ए, ए ऑप्शन आपका सही है। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर सात, <clears throat> रश्मि कविता के कवि कौन है? पंत है, निराला है, प्रसाद है, महादेवी है। इनकी सभी रचनाएं आपसे आती हैं। रश्मि भी पूछी जाती है, <clears throat> Nirja भी आती है, निहार भी पूछी जाती है, ठीक है, इनकी आपकी यामा भी पूछी जाती है, कब ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया ये भी पूछी जाती है। सारे ज़्यादातर इनकी सभी रचनाएं आती हैं और इनसे एक प्रश्न हमारा आता ज़रूर है, ये फिक्स है। और आंसर क्या है आपका? महादेवी वर्मा। देखो ये चारों हमारे कौन है? छायावाद के <coughs> छायावाद के चार प्रमुख स्तंभ है, है ना, चार प्रमुख स्तंभ है और इनसे प्रश्न हमारा जरूर आता है, एक या दो क्वेश्चन हमें मिल जाते हैं। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर आठ, मॉरिशस का प्रेमचंद कहा जाता है, किसे कहा जाता है? विनोद कुमार शुक्ल को, महेंद्र भल्ला को, अभिमन्यु अनंत को या फिर कॉलरिज को। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मॉरिशस का प्रेमचंद किसे कहा जाता है? नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है, आंसर करिएगा। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर आठ, मॉरिशस का प्रेमचंद किसे कहा जाता है? किसको कहा जाता है? सही आंसर है हमारा सी, अभिमन्यु अनंत को। ये मॉरिशस के हैं, मतलब एक तरह से प्रवासी साहित्यकार हैं। इन्हीं का लाल पसीना है जो बहुत प्रसिद्ध उपन्यासों में से आता है और इनको मॉरिशस का प्रेमचंद भी कहा जाता है। जैसे मुंशी प्रेमचंद आदर्शोन्मुख यथार्थवादी हैं, ऐसे ये भी आपके आदर्शोन्मुख यथार्थवादी लेखक हैं। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर नौ, विपात्र किसकी रचना है? भगवती चरण वर्मा, लक्ष्मी नारायण लाल, मुक्तिबोध या फिर जैनेन्द्र। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर नौ, आंसर करते रहे। क्वेश्चन नंबर नौ का सही आंसर क्या होगा? Very good, well done, very good, very good, very good, <coughs> बहुत बढ़िया। आंसर क्या होगा आपका? विपात्र किसकी रचना है? किसकी है भाई विपात्र आपकी? मुक्तिबोध की। सी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाता है। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर दस, कितने पाकिस्तान किसका उपन्यास है? कमलेश्वर, शिवप्रसाद सिंह, वीरेंद्र कुमार जैन या फिर नागार्जुन। क्वेश्चन नंबर दस, कितने पाकिस्तान किसका उपन्यास है? कमलेश्वर का है, शिवप्रसाद सिंह का है, वीरेंद्र कुमार जैन का है या फिर नागार्जुन का है? क्वेश्चन नंबर दस का करेक्ट आंसर क्या होगा? आंसर करते रहे स्पीड के साथ में, देखते हैं कितने बच्चे जो सही आंसर देंगे। प्रश्न नंबर दस का सही आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर दस, आंसर करते रहिएगा स्पीड में। गुड, किसका है भाई ये? Kamleshwar. Answer is A, option आपका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, <coughs> टेराकोटा किसका उपन्यास है? फणीश्वरनाथ रेणु, लक्ष्मीकांत वर्मा, देवेंद्र सत्यार्थी या उदय शंकर भट्ट। देखो, आपको लग रहा होगा काफ़ी हमारे यहाँ पर ऐसी रचनाएं हैं कि ये तो हमसे आती नहीं है, हमें तो बहुत सारी चीज़ें नहीं आती हैं। तो आप इसको ऐसे नहीं लेंगे, आप इसको लेंगे मुझे ये नहीं आती है तो अब मैंने ये भी सीख लिया है। मतलब आपको पॉजिटिव लेना है। अगर हमें कुछ नहीं आ रहा है, कोई नया क्वेश्चन आपके सामने आए तो उसे ऐसे मत देखो ये मुझे आज तक नहीं पता था, आप ऐसे देखो अच्छा मुझे ये भी पता चल गया है। वो हमारे सीखने की जो एक गति होती है ना, उसको बढ़ाने में हमारी हेल्प करता है। ठीक है, तो टेराकोटा किसका उपन्यास है? इनमें से करेक्ट आंसर क्या होगा? Very good, answer is Laxmikant Verma. अभी मैं आपको वैसे भी ऐसे ही रचनाएं ज़्यादा दे रही हूँ जो रचनाएं आपने या तो सुनी हो या आपने अपने एमए में पढ़ी हो, आपके एमए के सिलेबस में हो, या, या फिर आपने हिंदी साहित्य का इतिहास जो आपने पढ़ा होगा उसके अंदर हो। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर बारह, गर्म राख किसकी रचना है? कृष्ण बलदेव, रांगेय राघव, उपेंद्रनाथ अश्क या फिर चतुरसेन शास्त्री। प्रश्न नंबर बारह का सही आंसर क्या होगा? नेक्स्ट क्वेश्चन आंसर करिएगा। अगला प्रश्न आ चुका है, आंसर करिए फटाफट से। देखते हैं कितने बच्चे हैं जो सही आंसर करते हैं। स्पीड में आंसर करते रहो। फटाफट से आंसर। गुड, किसका होगा ये आपका? गुड, उपेंद्रनाथ अश्क। ये भी बहुत ज्यादा आता है, गिरती दीवारें, गरम राख, है ना, पूछे जाते हैं ना ये आपका। <coughs> आंसर इज सी. अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर तेरह, निम्न में से कौन सा उपन्यास दुष्यंत कुमार का है? छोटे छोटे सवाल। अट्ठारह सूरज के पौधे, तीसरा आदमी और मछली मरी हुई। ये थोड़ा लग सकता है आपको नया है, लेकिन क्योंकि बहुत ज्यादा पूछा जाता है इसलिए मैंने आपसे ये वाला प्रश्न भी किया है। आंसर करिए स्पीड में। कौन सा उपन्यास दुष्यंत कुमार जी का है? कौन सा है? छोटे छोटे सवाल। आंसर होगा ए। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर चौदह, शहर में घूमता आईना किसका उपन्यास है? शैलेश, गिरीश अस्थाना, उपेंद्रनाथ अश्क, चतुरसेन शास्त्री। प्रश्न नंबर चौदह, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौदह, शहर में घूमता आईना किसका उपन्यास है? शैलेश मटियानी का है, गिरीश अस्थाना का है, उपेंद्र नाथ अश्क का है या फिर चतुरसेन शास्त्री का है? और सही उत्तर हमारा क्या होगा भाई इसमें? करेक्ट आंसर है शहर में घूमता आईना है उपेंद्र नाथ अश्क का। सी ऑप्शन हमारा सही हो जाता है। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर पंद्रह, गोबर गणेश किसकी रचना है? रमेश चंद्र शाह, राही मासूम रजा, रामदरश मिश्र या फिर त्रिलोचन। क्वेश्चन नंबर पन सोलह पंद्रह, गोबर गणेश किसकी रचना है? आंसर करते रहो। गुड, करेक्ट आंसर क्या होगा भैया आपका? गोबर गणेश किसकी है? रमेश चंद्र शाह की। आंसर इज ए. जितने बच्चों ने आंसर ए दिया है उन सबका आंसर करेक्ट है। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर सोलह, नया ज्ञानोदय पत्रिका के संपादक कौन थे? रामविलास शर्मा, लाला श्रीनिवास दास, रविंद्र कालिया या फिर बलदेव प्रसाद। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर सोलह, आंसर करिए। क्वेश्चन नंबर सोलह का सही आंसर क्या होगा? वेरी गुड बच्चों, करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए? किसकी तरफ जाएंगे? रविंद्र कालिया। नया ज्ञानोदय बहुत मिलान में भी आती है, सन में भी आती है, ठीक है, ईयर के आधार पर लगाने के लिए भी आती है और डायरेक्ट भी पूछ लिया जाता है किसकी है। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर सत्रह, कवियों और रचनाओं का सही मिलान कीजिए। यहाँ पर आपको मिलान करना है, आपके जो कवि हैं और रचना है, मनोहर श्याम जोशी, सुरेंद्र वर्मा, मणि मधुकर और वीरेंद्र जैन। आंसर दीजिएगा, सही आंसर क्या होता है? फटाफट से आंसर करिए, मिलान करो, एक बार चेक करिए कौन किसके साथ में यहाँ पर जाएगा, कौन किसके साथ में जाएगा भाई? गुड, मनोहर श्याम जोशी का कौन सा है भाई? हम्म, वेरी गुड। मनोहर श्याम जोशी का क्या, सुरेंद्र वर्मा का सफेद मेमने, सॉरी मुझे चांद चाहिए, ठीक है, मणि मधुकर सफेद मेमने, वीरेंद्र जैन दूब और पार दोनों इन्हीं के ही हैं। तो एक है फोर्थ, ये रहा ए का फोर्थ, ए का फोर्थ, बी का सेकंड, सी का थर्ड, डी का फर्स्ट। आंसर क्या है आपका यहाँ पर? डी, डी ऑप्शन आपका यहाँ पर सही हो जाता है। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर अट्ठारह, सालवती किसकी प्रसिद्ध कहानी है? यशपाल, इलाचंद्र जोशी, विष्णु प्रभाकर या जयशंकर प्रसाद? क्वेश्चन नंबर अट्ठारह। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर अट्ठारह, आंसर करते रहे। सालवती किसकी प्रसिद्ध कहानी है? यशपाल की है, इलाचंद्र जोशी की है, विष्णु प्रसाद, विष्णु प्रभाकर की है या जयशंकर प्रसाद की है? किसके साथ में जाओगे? करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए? गुड। सालवती किसकी प्रसिद्ध कहानी है? जयशंकर प्रसाद की। और अंतिम कहानी भी है, प्रसिद्ध भी है और अंतिम भी है, अंतिम कहानी भी है ये इनकी। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर उन्नीस, बादलों के घेरे के रचनाकार कौन है? कृष्णा सोबती, मैत्रेयी पुष्पा, प्रभा खेतान, उषा प्रियंवदा। अगला क्वेश्चन आंसर करिएगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, बादलों के घेरे के रचनाकार कौन है? सही आंसर क्या होगा? देखो मैत्री पुष्पा तो नहीं है ना, प्रभा खेतान भी नहीं है, उषा प्रियंवदा भी नहीं है, कृष्णा सोबती। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर बीस, निम्न में से इंदु पत्रिका के संपादक गोपाल राम गहमरी, राजेंद्र यादव, प्रताप नारायण मिश्र और अंबिका प्रसाद गुप्त। अच्छा, इंदु पत्रिका वही है जिसमें जयशंकर प्रसाद की जो प्रथम कहानी थी ग्राम, वो छपी थी। ऐसे कॉल रिलेट करके पढ़ते रहोगे तो अगर क्वेश्चन वैसे भी आ जाए तो आपको याद रहेगा, ठीक है। तो इनमें से इंदु पत्रिका के संपादक कौन है? गोपाल राम गहमरी है, राजेंद्र यादव है, प्रताप नारायण मिश्र या फिर अंबिका प्रसाद व्यास है। और सही आंसर क्या है? कौन सा है? Answer is D, Ambika Prasad Vyas. जो जयशंकर प्रसाद जी की सबसे पहली कहानी थी ग्राम, वो इसी पत्रिका के अंदर छपी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इक्कीस, लीली कहानी के लेखक है Maithili Sharan Gupt, Amarkant, Kamleshwar, Nirala. Next question, question number इक्कीस। अगला प्रश्न, आंसर करते रहे। वेरी गुड, आंसर करते रहिएगा।
Very good very good very good. Correct answer क्या होता है जी? लिली किसकी है? निराला की, डी ऑप्शन। अगला प्रश्न बाईस, अभ्युदय किसकी पत्रिका है? शेखर जोशी, पत्रिकाओं से क्वेश्चन आता है, एक या दो तो आते ही हैं। पत्रिकाओं के बारे में दो प्रश्न हमारे आ जाते हैं, कभी एक आ जाता है कभी दो। अभ्युदय किसकी पत्रिका है? शेखर जोशी, रामदरश मिश्र, मदन मोहन मालवीय या चंद्रधर शर्मा गुलेरी। आंसर करते रहिएगा, करेक्ट आंसर आपका क्या होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास में आ चुका है, आंसर करिए जल्दी जल्दी से, स्पीड के साथ में आंसर। अभ्युदय किसकी पत्रिका है? किसकी है भाई? Good, Madan Mohan Malviya, C option आपका यहाँ पर सही हो जाता है। आगे चले नेक्स्ट क्वेश्चन पर चले, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, तोड़ने ही होंगे मठ और गढ़ सब, किसकी पंक्ति है? देखो पंक्ति से एक क्वेश्चन आपका जरूर आना है, ओके ना? आंसर दीजिएगा। वेरी गुड, फटाफट से, तोड़ने ही होंगे मठ और गढ़ सब, बताइए किसकी पंक्ति है? स्पीड में आंसर, स्पीड के साथ में। किसकी है जी ये? ये आपकी मुक्ति बोध की है। काफी बच्चे ऐसे होते हैं जो इसको अज्ञेय की समझ बैठते हैं, थोड़ा सा विद्रोही भाषा है ना, लेकिन तोड़ने ही होंगे मठ और गढ़ सब, ये मुक्ति बोध ने बोला है। आंसर होगा ए। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर चार, दुर्त जरो जगत के जीर्ण पत्र पंक्ति के रचनाकार कौन है? आप बोल रहे थे ना कि मैम पत्री जो ये पंक्तियां हैं इनको हम कैसे याद करेंगे, ये ऐसे याद हो जाएंगी। अब मैं जैसे आपको हर दिन अगर पंक्तियां देने लगूं, जैसे मान लो हम क्वेश्चन लेकर आ रहे हैं रचनाओं के, इन रचनाओं के साथ साथ में दो से तीन हम पंक्तियां डाल दें, तो पंक्तियों से क्या होता है कि बार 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 आंखों के सामने आएंगी, अपने आप से पता चल जाएगा कि ये पंक्ति किसकी और ये पंक्ति किसकी है। बाकी आप मुझे कमेंट सेक्शन में लास्ट में बता दीजिएगा कि मैम हमें ये वाली चीज़ें ज़्यादा चाहिए या ऐसे क्वेश्चंस में हम ज़्यादा फंसते हैं, वो सब आप मेरे पास में कमेंट सेक्शन में डालते रहा करें, जिससे आपकी बात मेरे तक पहुंचे और मैं उसमें और चीज़ों को ऐड करती जाऊं। किसका है भाई दुर्त जरो जगत के जीर्ण पत्र आपका? सुमित्रा नंदन पंत का। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर पच्चीस, हिंदी साहित्य का दूसरा इतिहास के लेखक कौन है? रामविलास शर्मा, डॉक्टर बच्चन सिंह, नामवर सिंह और Vishwanath. Question number twenty five, answer करिए स्पीड के साथ में।
Very good, correct answer दीजिएगा, वेरी गुड। हिंदी साहित्य का दूसरा इतिहास के लेखक कौन है? कौन है ये तो पता है ना, बहुत ज्यादा लिखते हैं भाई। और ये हिंदी साहित्य का दूसरा इतिहास तो मुझे आपको पढ़ाना भी है, काफी चीजें हैं जो इसमें से भी आती हैं, और जो हमारी अभी क्लासेस चल रही है इसको मिक्स करते हैं उसमें। मतलब अभी तो मैंने आपको चार से पांच किताबें तो पूरा मैच करके पढ़ा रही हूँ, जैसे हिंदी साहित्य का इतिहास हो गया डॉक्टर नगेंद्र का, रामचंद्र शुक्ल का, आपका हिंदी साहित्य का दूसरा इतिहास हो गया डॉक्टर बच्चन सिंह का, हिंदी साहित्य का संवेदना और विकास हो गया रामस्वरूप चतुर्वेदी का। तो इन सबको मिक्स करके वैसे भी पढ़ ही रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छब्बीस, हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास के रचनाकार कौन है? डॉक्टर रामकुमार वर्मा, रामस्वरूप चतुर्वेदी, चतुरसेन शास्त्री या फिर निराला। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर छब्बीस। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर छब्बीस का करेक्ट आंसर क्या होगा? प्रश्न नंबर छब्बीस का सही आंसर करते रहे। गुड, फटाफट से answer, well done well done. और सही आंसर क्या है हमारा? रामकुमार वर्मा। बहुत ज्यादा आता है ये, वैज्ञानिक इतिहास भी बहुत ज्यादा पूछा जाता है, ये वाला बहुत ज्यादा पूछा, बार बार आने वालों में से है ये आपका। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, ये उपमान मैले हो गए हैं किसकी पंक्ति है? ये उपमान मैले हो गए हैं किसकी पंक्ति है? पंत, प्रसाद, निराला और अज्ञेय। नेक्स्ट, किसने कहा था ये उपमान अब मैले हो गए हैं, इसीलिए मैं तुम्हें कहता हूँ छरहरी कलगी बाजरे की। तो कलगी बाजरे की से कोई याद आया? किसकी है? अज्ञेय जी की। आंसर क्या होगा? D, option is D. Next question, question number अट्ठाईस, संसद से सड़क तक कविता संग्रह के रचनाकार कौन है? धूमिल, मुक्तिबोध, नेमीचंद्र जैन या फिर निराला। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर अट्ठाईस, क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस का सही आंसर क्या है? आंसर करते रहे। Well done.
फटाफट से। Very good very good very good, answer करते रहिएगा। संसद से सड़क तक किसने लिखा? Dhumil. Answer is A. Answer में जाएंगे ए की ओर। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर 29, तुलसीदास चंदन घिसे शीर्षक रचना के लेखक कौन है? नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है, क्वेश्चन नंबर 29 है, तुलसीदास चंदन घिसे शीर्षक रचना के लेखक हरिशंकर परसाई, निराला, बालमुकुंद गुप्त, भारतेंदु हरिश्चंद्र। प्रश्न नंबर 29, आंसर करिएगा। <clears throat> क्वेश्चन नंबर 29 का करेक्ट आंसर किसकी है भैया आपकी? हरिशंकर परसाई। आंसर होगा A. Next question, question number 30, Harishankar Parsai का भी एक क्वेश्चन आता ही आता है, आप कभी पिछला उठाकर देखोगे रिकॉर्ड, इनका मिल ही जाता है आपको। मोहनदास किस विधा की रचना है? अच्छा, ये तो मैंने आज ही आपको बताया ना क्लास के अंदर कि आपको इसको पढ़ना है और इसके बारे में हमने बात भी की थी और मैंने आपको ये भी बताया था है किसकी रचना ये वाली रचना किसकी है भैया आपकी, आज ही बताया ना मैंने क्लास में आपको, उदय प्रकाश। किसकी है ये आपके? उदय प्रकाश के, राइट। अब विधा बताओ इसकी, मैंने विधा भी आपको बताई थी, विधा क्या है? आंसर में क्या जाएंगे? बी की ओर। ये आपकी एक कहानी है, मोहनदास एक कहानी है, आंसर में जाएंगे बी ऑप्शन की ओर। तो ये था हमारा आज का सेशन जिसके अंदर हमने इन सभी को क्या है होमवर्क में हम आपको ये दे देते हैं, आपको क्या करना है, जो मोहनदास कहानी है इसको आप सबको पढ़ना है। बहुत अच्छा है, पात्र भी आ जाते हैं कभी कभी, इसके बारे में आता है, और उदय प्रकाश जी के बारे में भी आता ही है, तो उसके राइटर है ना उदय प्रकाश, इनसे भी हमारा एक प्रश्न आ ही जाता है, तो आप इसका भी थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। चलिए तो फिर आज के इस सेशन को बच्चों हम यहीं पर आज समाप्त करेंगे और हम फिर मिलेंगे कल, मतलब नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखिएगा। टाइम टेबल बस याद रखिएगा, टाइम टेबल में हमारी ये क्लास होती है मंगलवार, ठीक है, और बृहस्पतिवार तो होती है किस टाइम, सेवन पी एम, और शनिवार होती है फाइव पी एम। बस ये बात आपको याद रखनी है, क्योंकि टाइम टेबल आपको पता होता है तो आपको भी ये रहेगा कि हमें किस दिन क्लास में आना है। चलिए तो फिर आज के सेशन को करते हैं समाप्त, फिर मिलते हैं, तब तक के लिए बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखना, जय हिंद।